नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। आज हम बात करने वाले हैं कि किसी भी folder पे हम लॉक कैसे लगा सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर के अंदर कोई भी दो सॉफ्टवेयर में से एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। या तो आपको विन रार यानी जो रार फाइल को रीड करने के लिए, या विन जिप, इन दोनों में से एक आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। अब आपको क्या करना है, मान लो ये न्यू folder यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, इसी पे मैं पासवर्ड लगाना चाहता हूँ। तो मैं इस पे राइट क्लिक करूँगा और राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लिख रखा है add to archive, add to archive, इस पे आप क्लिक करोगे। जैसे ही आपने इस पे क्लिक किया तो इसी folder का नाम यहाँ पे लिखा आ गया है, रार फाइल हम बना देंगे। उसके बाद यहाँ पे अब हम पासवर्ड लगाएंगे। तो यहाँ देखो अलग-अलग ऑप्शन है, डिलीट फाइल आफ्टर आर्चीव, यानी जो फाइल आपने बनाई है आर्चीव करने के बाद आपका जो ओरिजिनल फाइल है उसको आप डिलीट कर देना चाहते हो। तो मैं इसको सिलेक्ट करूंगा ताकि मेरी फाइल डिलीट हो जाए। उसके बाद यहाँ नीचे है सेट पासवर्ड, इस पर आप क्लिक करोगे, पासवर्ड यहाँ पे सेट कर दोगे। तो यहाँ पे कोई भी पासवर्ड मैंने रैंडमली डाल दिया, एक दो तीन मान लो मैंने ये डाल दिया। उसके बाद मैंने कर दिया ओके, ठीक है। अब डिलीट फाइल आफ्टर आर्चीविंग, इसका क्या मतलब है कि जो आपने इसकी एक आर्चीव फाइल बनेगी और ये वाला folder आपका डिलीट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से कर दो अब आप ओके। तो सेट पासवर्ड आपने किया, उसके बाद क्या कर दो ओके, ओके कर दो आप। तो ये क्या कर रहा है बच्चों, आर्चीव फाइल बना रहा है। तो अब देखो यहाँ से वो folder डिलीट हो गया है और न्यू folder के नाम से एक आर्चीव फाइल बन गई है। अब जो फाइल उस folder के अंदर थी वो सारी फाइल इसके अंदर होंगी, लेकिन उनको खोलने के लिए आपको पासवर्ड का यूज करना पड़ेगा। इस पर अगर आप, आप क्लिक करोगे उसके अंदर, यहाँ पे मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। तो यहाँ पे न्यू folder लिखा आ गया, इस पे मैं क्लिक करता हूँ। अब इसके अंदर तीन फाइल थी, तो मान लो कोई भी फाइल आपको खोलनी है, जैसे मान लो ये क-, ये पहली फाइल मैं खोलना चाहता हूँ, इस पर मैंने क्लिक कर दिया। तो अब बिना पासवर्ड के आप इसको खोल नहीं सकते। तो अब आपको यहाँ पासवर्ड डालना पड़ेगा, जैसे मैंने एक दो तीन डाला था। जैसे मैं पासवर्ड डाल के क्या करूँगा, ओके करूँगा, तो ये फाइल आपकी क्या हो जाएगी बच्चों, ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से आप किसी भी folder के ऊपर क्या लगा सकते हो, पासवर्ड लगा सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. जय भारत, जय हिंद।